हलो माई डिया स्टेंट्स वेलकम यूँ वन्स अगेन ओन दे यूटूब चैनल अंग्री जी अकेडमी डिया स्टेंट्स आज हम बहुत ही इंपोर्टेंट थिंग्स आपके लिए लेके आये हैं दोफ़फिक हैम लगए जो टरांसफोर्मेशन का जो टोपिक है जो वयस वर्सा जो टोपिक है जो बहुत इंपोर्टेंट टोपिक है देखिए LDC exam में 100 marks के आपकी questions जो है 50 questions पूछे जाएंगे तो ध्यान रखना आपको ये देखना है कि क्या चीज जो है वो आपके लिए important है बहुत ही important जो strategy जो है उसके according आपको त्यारी करनी है और नेशित रूप से आपको सफलता मिलेगी तो सबसे पहले मापको आपके लिए एक बहुत important topic लेके आए हूँ transformation का जो बहुत ही important है और आपसे question पूछे जाएंगे 100% उसमें से question पूछे जाएंगे तो आज हम discuss करेंगे एक छोटा सा जो simple paper आपके लिए लेके आए हूँ है और हमारी जो अकेडिमी है अंगरेजी अकेडिमी इस पे आपको LDC का जो total course है total syllabus है वो मिलेगा ठीक है तो देखिए first question जो है वो transformation का है कि transform the given sentence into assertive assertive sentence में आपको क्या करना है transform करना है assertive sentence जो है उसमें आपको change करना है यानि कि assertive का मतलब आपका क्या हो गया negative हो या फिर affirmative हो दोनों को मिला के हम उनको क्या बोलेंगे assertive sentence बोलेंगे आपको सबसे पहले द्यान में यह रखना है तो देखिए पहला जो है how gorgeous is the sunset और यहाँ पर यह इंटो जो है आपका exclamatory mark यानिकी यह जो sentence है वो exclamatory का है exclamatory sentence में exclamatory mark यह होता है जिस भी sentence के आगे यह exclamation का mark होगा that is called exclamatory sentence और इसको किस में change करना है assertive sentence में change करना है तो देखिए इस में assertive sentence का मतलब क्या हो गया simple simple का मतलब हो गया साधरन तो देखना है यहाँ पर यह इंट्रोगेटिव है यहाँ पर यह भी क्या हो गया इंट्रोगेटिव हो गया और यहाँ पर यह वापस क्या हो गया exclamatory sentence हो गया लेकिन यहाँ सीदा सीदा सा है the sunset is very glorious जो sunset है जो सूरी अस्त है सूरी अस्त होने का जो scene है वो भूत ही मन मोहक है तो यह यहाँ पर सिंपल हो गया यह साधरन sentence हो गया तो इसका answer क्या आ गया c आ गया मैं एक बार वापस बता रहा हूं आपको कि यह जो sentence मैं आपको करा रहा हूं इन में से 100% ऐसे ही sentence आप से पूछे जाएंगे ठीक है उसके बाद में जो second question आता है transform the given sentence into superlative का आपको change करना है तो देखिए degree जो होती है वो तीन प्रकार की degree होती है positive degree comparative degree और superlative degree positive degree जो होगी उसकी पहचान होगी as as या फिर so as एक चीज़ दूसरी क्या होगी positive की पहचान होगी er या फिर उसमें क्या लगेगा more लगेगा और superlative के पहचान होगी या तो उसमें dead तो आएगा या आएगा ठीक है लेकिन दूसरा क्या सकता है most और est यह जो चीज़े हैं वो आपके सामने आएंगी तो यह जो है इसमें यह पूछा है कि superlative degree में आपको change करना है तो superlative degree में change करेंगे तो देखिए पहरा क्यूशन है no other metal is edge, edge edge है तो यह comparative degree होगी तो कि इसके अंदर क्या आगया edge और edge आगया अब इसको हमें superlative में change करना तो superlative में accept नहीं आता है दूसरा क्या हो गया यहाँ isn't gold तो यह isn't interrogative बन रहा है gold is the most expensive of all metal gold is expensive all the metals तो देखिए यहाँ पे आपका जो answer होगा वो होगा all metals यह वाला होगा all the metals की बजाए all metals यह important edge के अंदर तो gold is the most expensive of all metals यहाँ पे इसका answer क्या होगा दी answer होगा हमने जो degree है बहुती बहतरी इन धंग से explain किया है मेरे जो आप description में जाके देखोगे तो वो जो degree वाला जो portion पूरा आपको वीडियो में मिल जाएगा लिंक मिल जाएगा उसमें आप देख सकते हो उसके बाद next question आता है question number third transform the given sentence into simple simple sentence क्या होता है बहीं देखिए सबसे पहले simple sentence को पहचानना है simple sentence को पहचानने के लिए उसमें एक ही finite verb होती है निकि एक ही sentence होता है एक ही finite verb होती है finite verb क्या होती है जिसमें जो subject से और tense से changes हो जाती है वह finite verb होती है तो एक finite verb होगी तो वो क्या कहलाएगा यहाँ पर एक simple sentence कहलाएगा इसमें एक finite verb यह है और एक यह है इसका मतलब भी simple sentence नहीं है और इसको हमें change करना है simple sentence में इसमें today आ गया इसमें today नहीं है ठीक है तो यह वाला cross है उसके बाद में see is coming इसका मतलब यह भी नहीं है दूसरा क्या करा है complex sentence हो गया हमें चीए simple simple का मतलब जिसमें एक ही finite verb हो तो इसका answer क्या हो गया she told of her coming उसने अपने आगमन के बारे में बताया तो यहाँ पर इसका answer क्या हो गया यह c answer हो गया आप अपना comment box में नहीं समझाए तो अपना comment box में मुझे comment करना है कि which one is correct and how कैसे I will explain it very well right question number four transform the given sentence into adjective adjective क्या होता है कोई भी चीज की क्या बनाना कोई भी चीज की आप जो noun होता है उस noun के पहले जो चीज आती है वो क्या कहलाती है adjective कहलाता है यह respectfully यह adverb है इसको हमें क्या बनाना है adjective के according बनाना तो she treated me with respect यह preposition आ गया she respectfully यह वापस क्या आ गया adverb आ गया she was respectful to me तो देखिए यहाँ पे यह वाला बनेगा क्योंकि यह linking verb होगी उसके बाद में almost आपको adjective यह निक compliment मिलेगा और वो adjective कहलाएगा तो she was respectful to me इसका अंसर यह हो जाएगा she treats me respect तो यह वाला नहीं है क्योंकि यह एक तरक क्या लग रहा इसको adjective के रूप में बनाने तो इसका अंसर क्या हो गया नहीं समझाए तो मुझे comment box में करना है I will repeat and I will explain it again and again question जो है वो समझने आये तो आप अराम से मुझे पूछ सकते है comment box में अपना अंसर डालके कि मुझे यह कैसे होगा दूसरी तरी आपको मैं बहुत बहुत्रियन डेंस से इसको वापत क्या करूँँआ उसके बाद में next क्या कहा रहा है transform the given sentence into negative तो आपको negative बनाना तो negative देखिए human is mortal देखिए transformation का मतलब ही यह होता है कि उसके structure में change होना ना कि उसके earth में change होना ना कि उसकी meaning में change होना human is mortal तो इसका क्या answer क्या होगा human is not immortal immortal का मतलब क्या नहीं है अमर मनुष्य जो है न यह कर रहा है कि human is mortal ठीक है ना निकी नस्वर है ठीक है लेकिन यहां कहा रहा है कि human is not immortal इसका opposite दे दिया और फिर साथ में note लगा दिया इसका मतब दोनों का क्या हुआ भई अर्थ निकल के आया वह mortal निकल के आया तो इसका answer क्या हो गया बी answer हो गया बाकी यह नहीं है यह नहीं है और human is immortal तो यह इसका क्या ह हो गया उल्टा हो गया ओपोजिट हो गया तो यह नहीं माना जाएगा नगेटिव वाला यह माना जाएगा ठीक है उसके बाद में आता ट्रांस्फर्म दगीवन संटेंस इंटू complex sentence तो complex sentence क्या होता है जिसमें दो finite वर्ब होंगी जदीशी बात यह होता है और complex sentence क्या होगा जो coordinating जो conjunction होते हैं उनसे जुड़ा वह मिलेगा तरह से कि my ambition is to serve the country यह simple sentence है क्योंकि इसके अंदर एक ही finite वर्ब है उसके बाद में आगला जो इसका answer आएगा वो आएगा my ambition is that my ambition is that I should I shall serve my country तो इसका answer है वो आपका क्या मन जाएगा my ambition is that I should serve my country इसका answer हो जाएगा यहाँ पर my ambition is that I shall serve my country करूँगा तो यह वाला बनता है बट यहाँ पर करूँगा यह कर रहा है कि my ambition is to serve the country वो यहाँ पर wish कर रहा है तो wish के लिए कौन सा मोडलाता है यहाँ पर should आता है तो to serve my country देखी sentence यह है simple है यह sentence है वो भी क्या है I serve my country is तो यह भी क्या हो गया यह sentence का structure जो है वो भी wrong हो गया तो उसका मतलब answer बन रहा है वो सरफ और सरफ यही बन रहा है complex sentence यह बनना है जो coordinating connections होता है वो that जो है उससे क्या हो गया जूड़ गया हो तो इसका मतलब हमारा complex sentence यह बना ठीक है next मना transform the given sentence into negative negative में आपको क्या करना है वही बात आ गया negative का मतलब इसके earth में change नहीं होना चीए इसके structure में change हो सकता है बट इसके earth में change नहीं होना चीए तो people want to travel the world isn't it तो यह नहीं बना ठीक है यहाँ पर क्या पूचा है negative तो negative यह नहीं बना इसका मतलब यह cross है उसके बाद में B option में कहा रहा है कि many people don't want to travel तो travel the world ज्यादा लोग नहीं चीक है तो इसका answer क्या हो गया? B इसका answer हो गया चमझे है don't you don't this is Reid इसका बनी नहीं रहा है इसका negative वाला है इसका फिर in avoiding गया यह भी wrong हो गया तो इसका answer क्या हो गया, negative का ये वाला हो गया, not many people, जदा लोग नहीं, want to travel the world, तो यहाँ पे इसका answer क्या आ गया, be आ गया, वापस देख सकते हो आप question को, इसमें कहरा है कि many people want to travel the world, भूच से लोग संसार को travel करना चाहते हैं, यात्रा करना चाहते हैं, यानि कि भूच से लोग नहीं, want to travel the world, तो यह इसका negative बन गया है, उसके बाद में next आता है, question number 8, transform the given sentence into comparative, comparative में, आपको comparative बनाना है, तो comparative बनाओगे, तो देखिए, कौन सी comparative डिग्री में चेंज करना है, तो यहाँ पे करना है, that chocolate is not as, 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 कौन सा टेंस हो गया, डिग्री होगी, positive होगी, तो यहाँ तो यहाँ इसका अनसर क्या हुआ, यहाँ फेस्का जो 미्स हो गया है, तो यहाँ इसका जोresser बनेगा, वह होगा, this chocolate is sweeter than that one, this chocolate, यहाँ पे that जो है, वो this chocolate में change हो जाएगा, this chocolate is, this chocolate is sweeter, sweet का comparative में क्या हो जाएगा, sweeter than that one than that one इस तरह से लग जा क्योंकि यहाँ पर first person है वो second के जगह है second person है वो first के जगह है आप सब कुछ देख सकते हो यहाँ पर यानि कि मेरा कहने का मतलब यहाँ जो आपको link में मिल जाएगा जो degree है वो अच्छे से मैं एक्स्प्लेंड कर रखी है और 101% degree के sentences आप से पूछे जाएंगे question number 9 transform the given assertive sentence into interrogative तो assertive को interrogative में change करना है assertive का मतलब क्या हो गया simple साधरन हो गया तो इसको everybody has had of amitavatsan, amitavatsan के बारे में हर आदमी तो everybody जो है मैंने जो transformation का है वो मैंने करवा रखा है तो उसमें आपको अच्छे से में explain कर रखा है everybody जो है उसका हमें क्या बनाना है interrogative बनना तो has everybody यहाँ इसका क्या बन जाएगा has everybody heard of amitavatsan कि interrogative पूछा ना तो interrogative sentence यह हो गया आपका चीक है इसमें देखिए बाकी जो interrogative नहीं बन रहे हैं चीक है यह सर्फ यहीं बन रहा है तो a option इसका अंसर हो जाएगा transform the given sentence into complex complex में आपको क्या करना है इसको तो complex में वहीं आ गया कि उसमें क्या coordinating conjunction होनी चीज़ जैसे कि that है तो यहाँ पे इसका answer क्या हो जाएगा इसका answer यहीं हो जाएगा क्योंकि इसमें coordinating conjunction देट आ गया तो यहाँ आप बाकी देखिए इसमें यह भी नहीं है ठीक है और innocence is seen यह भी नहीं है और यह भी नहीं है तो उसका अप्रोप्रोप्रोप्रेट जो एंस से होगा शूटेबल एंस से होगा वो क्या है हर लुक्स प्रोक्लीम outta यहीं क्या कर रहा है प्रोक्लीम कर रहा है कि वह यहिन वह उन्हूरम कर रहा है । उसक जो क्योंसर होगा व। क्या है कई तो इसमें यह नाउन नहीं है इसमें यह verb है और यहां कारह कि पारूल है तो पारूल के पास में क्या है समफेती है किसके लिए द्रनेदी अन्ड है पुवार तो यहां पर अबजेक्ट बनना इनकी नौन का काम कर रहा है तो इसका अंसर क्या हो जाएगा सी हो जाएगा next time question number 12 question number 12 बोला है कि transform the given sentence by changing into verb इसको यानि कि the examination result gave her pleasure तो इसको हमें change करना है किसमें verb में तो इसका answer क्या होगा the examination result pleased है यह इसका क्या बन गया वोब बन गया यहां क्या करा है यहां किसी ही हमें वोब बनानी है यहां पर इस सीधी इसकी वह बाजाएगी pleased है ओके question number 13 transform the given sentence into interrogative a great deal of research has been done on the science project इसका जो अंसर होगा वह दिखते हैं क्या होगा यह बना रहा है इसका interrogative देखिए interrogative है वो क्या बन रहा है देखिए interrogative का मतलब यहां पर helping वह अब से यह start हो रहा है यह start हो रहा है यह जो दो है वह क्या बने हैं interrogative बन रहे हैं अब इसका जो अंसर होगा वह क्या होगा कि है यहां पर undergone है तो यह हो नहीं सकता तो इसका अंसर क्या आ गया ए हैस मच रिसर्च बीन डन ऑन दे साइन्स प्रोजेक्ट बाकी यह क्या नहीं है interrogative नहीं है ठीक है तो इसका अंसर क्या हो गया है नेक्स्ट क्यूशन कर रहा है ट्रांस्फॉर्म डगीवन संटेंस इंटू complex तो complex का मैंने आपको बताया था कि complex किस से उतास conjection से यह पर जुड़ेगा conjection से जुड़ेगा तो यह simple sentence है simple we have informed hair of our success to simple कैसे हुआ क्योंकि इसमें एक ही finite verb है अब next कह़रा है कि वी हैं we have informed hair of our being successful ह में चिए कौनसा संटेंस कासा sentence complex नहीं seeing कि इसमें कैसे एक ही है बागी क्या है सिंपल हुआ हमेंच यह complex तो complex में क्या हो गया यह हो गया इसका अंसर क्या हो गया क्योंकि बंतुई भी सकता लेकिन इसमें क्या गया भी ना गया है इसका अंसर क्या बन गया सी इस तर से आई होब कि आपको समझ आया होगा तो आपके लिए बहुत ही इंपोर्टनेट जो सब्सक्राइब लेगा एलडीशी का और आपको कमेंट बॉक्स में लिए कि कौन-कौन जौन करना चाहता है हमारा और आपको फ्री ओफ कोस्ट सारी आपको सुげ घह लेनम झाजछी स्टेर्थ